हलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप लोग चले स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर और आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं इंटर आप मास ड्यू टू कंटिनुवस मास सिस्टम जो कंटिनुवस बॉड़ी ए लाइक रिंग है हाफ रिंग है डिस्क है होलो एस्पियर है सॉलिड एस्पियर है कोन है यह हाफ पूरे का तो इसके सेंटर पर आएगा तो बड़ अगर आधा एस्पियर हो तो कहां आएगा तो वह चीज़ हम सीखेंगे तो center of mass continuous body का कैसे लिखते हैं पहले उसको एक बार हम लोग समझ लेते हैं कि formula क्या है और concept कैसे काम करेंगे जो discrete था position vector of center of mass discrete particle क्या था position vector of center of mass r vector था क्या था m1 vector r1 plus m2 r2 and dot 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 divided by summation of mass या यूं कहो कि sigma sigma mi ri divided by sigma mi i is equal to 1 to n जितने भी particle हैं वो सबको हम जो जोड़ देते थे पर अगर continuous mass हो गया तो continuous mass हो गया particle बहुत pass हो गया बहुत pass हो गया तो फिर जोड़ने के लिए मैं क्या यूज करता हूं mathematics में तो बहुत pass यूज हो गया तो जोड़ने के लिए मैं यूज करता हूं integration sigma और जो mass है उसके मैं अब ऐसे नहीं जोड़ूँगा न बहुत passes है mass तो mass के pieces करूँगा टुकड़े करूँगा या और जितना ज्यादा टुकड़ा होता है उतना ज्यादा accuracy बढ़ती है ये mass dm और multiplied by r and integration आप dm अगर किसी body के पूरे mass को छोटे छोटे pieces करके दुबारा जोड़ोगे तो mathematics के according तो total mass ही आ जाएगा या integration आप dm और r तो ये बात तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये discrete particle तक था अब इधर वो continuous mass इसके लिए लगेगा मतलब हमारा formula change हो गया continuous mass जो rod है ring है disk है ये सब जो हमारे पास continuous mass है उसके लिए मैं rcm अगर मैं लिखूंगा तो rcm लिखूंगा तो मैं लिखूंगा total mass of the body और integration of dm और position vector और xcm लिखूंगा total mass और integration of dm और a x अब यहां important x क्या है यार x जो है dm mass वाले का center of mass का x coordinate है उस तरह से r क्या था dm mass का जो element है उसके center of mass का position vector था तो यह जो x है इसके बारे में मुझे जानना बहुत जरूरी x coordinate x coordinate x coordinate of center of mass of dm element जो आप dm element लिए हो उस dm element के center of mass का x coordinate x is the x coordinate of center of mass of dm element यह समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है बहुत ज़्यादे बत्रे कलती करते हैं उनको समझ में नहीं आता यार ठीक है जो हमने element लिए integration के लिए है उस element का x वाला coordinate है कोई normal coordinate नहीं है उस dm का center of mass का x coordinate है उसी तरह से y cm क्या है तो y cm जो है capital m integration of dm और y तो dm क्या है limit जो है वो depend करते हैं safe size और body के कहां से कहां तक integrate करना limit कैसे लगाना वो बोडी decide करेंगी वह ही हम लोग decide करेंगे ठीक है तो जो dm element है उस dm element का center of mass का उस dm element का center of mass का y coordinate है जैसे मालो अगर मेरा element है अगर कोई मालो यह मेरा element कोन है तो यह यहाँ एक element मिला ring है अब ring एक dm element है तो dm element का center of mass इसके center पर है और action y आया समझ में तो dm element dm element का center of mass यहां आया तो इसका action y आएगा यह बात समझना बहुत जरूरी था उसी तरह से z cm cm center of mass continuous body का one upon capital mass समझना dm और z coordinate dm element के center of mass का z coordinate यह अब इन तीनों फार्मूलों के अगर आप समझ गए यह चार जो फार्मूले हैं इन ही फार्मूले को हम use करके center of mass of different different shape और size वाली जो बाडी है उसका calculate करते है चार और दोवा आप समझना तार्मूले को हमे उसा दोब से पती है और समझना प्ली रह उसکे जो दो